नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. चुनाव के कुछ बेसिक नियम होते हैं जिनका पालन हर चुनाव में होता है और स्वतः होता है, वो किसी को बताने की, कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पार्टियां, कैंडिडेट और जो भी संगठन लगे होते हैं चुनाव में उसका पालन करते हैं, सरकार हो, सत्ता पक्ष हो, विपक्ष हो। और उसको तीन शब्दों में जो है परिभाषित किया जा सकता है। एक है दावा, दूसरा है वादा और तीसरा है इरादा। तो सत्तारूढ़ दल जो है वो दावा करता है कि उसने पाँच साल में क्या किया, उसको जो मौका मिला, जनता ने मौका दिया, जनादेश दिया, उस दौरान उसने किया क्या। दावा करता है कि हमने ये वादा किया था देखिए चुनाव के समय और हमने ये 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 काम कर दिया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास दावों की भरमार है कि उन्होंने पिछले दस साल में क्या क्या किया, पाँच साल में और उससे पहले के पाँच साल में, कुल मिलाकर दस साल का उनका शासन रहा है। तो उसकी एक लंबी फहरिस्त है। चाहे आप अर्थव्यवस्था की बात कर लें, दुनिया की पांचवी सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था उनको जो विरासत में मिली थी वो फ्रेजाइल फाइव में मिली थी और अब जो है टॉप फाइव में पहुंचा दिया है उन्होंने भारत की अर्थव्यवस्था को। भारत की प्रतिष्ठा दुनिया भर में जो बढ़ी है, हिंदुत्व, सनातन धर्म की जो पुनर्स्थापना हुई है वो उनके दावे में आएगा। लाभार्थियों का उन्होंने एक बड़ी फौज तैयार कर दी है जिनके रोज़मर्रा के जीवन में परिवर्तन आया है। सरकार की नीतियों से, सरकार के कार्यक्रमों से पारदर्शिता आई है। सरकारी जो योजनाएं हैं, आपको याद होगा कि राजीव गांधी ने एक समय कहा था कि हम दिल्ली से एक रुपया भेजते हैं तो नीचे गांव तक पहुंचते पहुंचते वो सिर्फ पंद्रह पैसा रह जाता है। अब स्थिति यह है कि एक रुपया दिल्ली से चलता है तो एक रुपया ही गांव तक पहुंचता है, जो उस व्यक्ति तक पहुंचता है जो इसका अधिकारी है, जो इसका हकदार है। तो पारदर्शिता आई है। पारदर्शिता के कारण जो घोटाले घपले हो रहे थे वो ख़त्म हुए हैं। और उसके अलावा जिस तरह से सनातन धर्म की पुनर्स्थापना हुई है, ख़ासतौर से अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण और फिर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के बाद, पूरी दुनिया ने उसको कौतूहल भरी नज़रों से देखा है, बड़े सम्मान की नज़र से देखा है और दुनिया का नज़रिया जो है भारत के प्रति बदला है, सिर्फ भारत के विपक्ष को छोड़कर।
भारत के विपक्ष और ख़ासतौर से मुख्य विपक्षी पार्टी जो congress पार्टी है, उसने रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम का बहिष्कार किया, उसमें जाने से मना कर दिया। उनको ये समझ में नहीं आया कि ये हो क्या रहा है। rahulgandhi अपनी ज़्यादातर सभाओं में आजकल जाति का मुद्दा उठा रहे हैं कि जिसकी जितनी जाति भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की बात कर रहे हैं। वो इतिहास से, अतीत से कोई सबक नहीं लेना चाहते। वो ये भूल गए कि 1990 में मंडल कमीशन की जो सिफारिशें हैं उनको लागू करने का काम विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार ने किया था और उनका राजनीतिक हश्र क्या हुआ। उसी लोकसभा में उनकी सरकार गिर गई और एक साल भी प्रधानमंत्री नहीं रह पाए और उसके बाद लौटकर कभी प्रधानमंत्री बने नहीं। उनकी पार्टी की स्थिति जो है वो जो 1989 के इलेक्शन में थी 147 सीट्स की, उससे घटकर आधी रह गई अगले चुनाव में। तो केवल योजना लागू कर देने से या कोई कार्यक्रम लागू कर देने से उसका श्रेय आपको नहीं मिलता। लोग इस बात को परखते हैं कि उसमें आपकी नीयत कितनी है, क्या आपका कमिटमेंट है उसके प्रति। congress पार्टी और विश्वनाथ प्रताप सिंह का कमिटमेंट मंडल आयोग या सामाजिक न्याय की ताकतों के साथ नहीं था, इसलिए लोगों ने उनका साथ नहीं दिया। अब देखिए, जातियों की बात तो rahulgandhi कर रहे हैं, लेकिन वो एक चीज़ को भूल जा रहे हैं कि ये जिन पिछड़ों और अति पिछड़ों और दलितों और आदिवासियों की बात कर रहे हैं, सनातन धर्म को अगर बचा कर किसी ने रखा है तो इन्हीं वर्गों ने बचा कर रखा है। और सनातन धर्म की उपेक्षा करके उसका मजाक उड़ाकर आप जो है इन जातियों का, इन इस समाज के लोगों का विश्वास नहीं जीत सकते। ये सीधी सी बात rahulgandhi, congress पार्टी और विपक्ष के तमाम नेताओं को समझ में नहीं आ रही है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जैसा इतना कद्दावर नेता दलित समाज से आते थे, लेकिन वो सर्व समाज के नेता थे। उनके कहने पर भी सभी दलितों ने बौद्ध धर्म नहीं अपनाया। उन्होंने हिंदू धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म अपना लिया था, लेकिन दलितों ने उनके कहने पर भी बड़ी संख्या में, या कहें कि बहुसंख्यक दलितों ने बौद्ध धर्म नहीं अपनाया। तो केवल कहने से, केवल जो है नारा देने से ये बात बनती नहीं, सामाजिक परिवर्तन ऐसे होते नहीं। आज डॉक्टर अंबेडकर की पार्टी, रिपब्लिकन पार्टी जो उन्होंने बनाई थी, उसकी क्या दशा है आपसे छिपी नहीं है। और उनके रहते हुए जब वो जीवित थे, राजनीतिक रूप से सक्रिय थे, तब भी उनकी पार्टी की क्या स्थिति थी ये भी किसी से छिपी नहीं है, इतिहास उसका गवाह है। तो दावा करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास मुद्दों की भरमार है।
लेकिन जो मैं बात कह रहा हूँ कि नियम होते हैं, ये चुनाव जो है इन सारे नियमों को उसने गडमड कर दिया है। सब सारी जो वरीयता है, जो क्रम है, उसको बदल दिया है और एक नया क्रम जैसे स्थापित किया है। दावा करना सरकार का काम है, ये स्थापित सत्य है। चुनावी राजनीति में सरकार जो भी चुनकर आती है, पाँच साल काम करती है या जितने समय भी काम करती है, वो जब अगला जनादेश मांगने जाती है तो दावा करती है कि हमने ये ये कर दिया। उस पर परखती है जनता कि ये जो बोल रहे हैं वो सही है, गलत है, कितना सही है, कितना गलत है। वो एक अलग पक्ष है, उस पर बात अभी करूँगा। दूसरा, विपक्ष ये वादा करता है कि अगर आपने हमको जनादेश दिया, हमको मौका दिया, हमको अवसर दिया, तो हम ये ये करेंगे। और तीसरा पक्ष है चुनावी राजनीति का इरादा। इरादा जो है वो मतदाता का होता है। मतदाता अपना इरादा बनाता है कि किसको लाना है, किसको हटाना है, किसको फिर से जनादेश देना है और किसको जनादेश से वंचित रखना है। ये इरादा वो अपने वोट के जरिए जताता है और वो आकलन करता है, दोनों का आकलन करता है। जो सत्तारूढ़ दल है उसका भी आकलन करता है कि पाँच साल में कैसा काम किया, और पाँच साल में काम ही नहीं किया, काम करने की नीयत कैसी थी, क्या काम करने की नीयत है। अगर जितना वादा किया था वो पूरा नहीं हुआ लेकिन उसको करने की नीयत है, तो मतदाता का इरादा उसके बारे में अलग तरह का होता है। लेकिन अगर जो वादा किया था उसे पूरा नहीं किया और फिर जनादेश मांगने आ गए, तब वो देखता है कि जो उसके विरोध में है, विपक्ष में है, विकल्प के रूप में है, उसमें कितनी क्षमता है, क्या उससे ज़्यादा क्षमतावान है, क्या उस पर भरोसा करे तो वो बेहतर कर सकता है। ये सब जब तौलता है, देखता है, आंकता है, फिर तय करता है कि जो सत्तारूढ़ दल है उसको बनाए रखना है या बदलना है। बदलना है तो विकल्प कौन है, किसे सत्ता सौंपी जाए। तो दावा हो गया सत्तारूढ़ दल का, वादा हो गया विपक्ष का और इरादा हो गया मतदाता का। लेकिन इस बार क्या हो रहा है? इस बार हो ये रहा है कि दो तरह की ताकतों में लड़ाई हो रही है। एक तरफ है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की ताकत, जो राजनीतिक रणनीति के हिसाब से चल रही है। उसके पास हिंदुत्व का मुद्दा है, उसके पास राष्ट्रवाद मुद्दा है, उसके पास विकास का मुद्दा है, उसके पास वंचित वर्ग के उत्थान का मुद्दा है, उसके पास लाभार्थियों की एक बड़ी फौज की संतुष्टि का मुद्दा है, उसके पास अर्थव्यवस्था को सुधारने का मुद्दा है, उसके पास देश को विकसित देश बनाने का लक्ष्य है जो दो हज़ार सैंतालीस तक हासिल करने का वो वादा कर रहे हैं। इन सब कसौटियों पर मतदाता भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कसेगा।
लेकिन एक विचित्र बात यह हो रही है कि वादा भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा कर रहे हैं। ये इस चुनाव का मेरे हिसाब से जो सेंट्रल थीम बन रहा है वो है मोदी की गारंटी। और मोदी की गारंटी और कुछ नहीं है, सिर्फ वादा है कि मोदी अगर फिर से तीसरी बार सत्ता में आए तो मोदी की गारंटी है कि ये काम होगा, ये ये काम होंगे, उनकी लंबी सूची है। अभी पार्टी का जो है मैनिफेस्टो आएगा, उसमें और स्पष्टता आएगी। तो दावा भी कर रही है सत्तारूढ़ पार्टी और वादा भी कर रही है सत्तारूढ़ पार्टी। विपक्ष के पास दावा करने के लिए कुछ है नहीं, क्योंकि इससे पहले के 10 साल में जब विपक्ष रहा 2004 से 2014 तक, उस दौरान का अगर वो दावा करना शुरू करेगा तो उसको खड़े होने की जगह नहीं मिलेगी। इतने घोटाले, इतनी अराजकता, इतनी अव्यवस्था, ये सब देखते हुए जनता जो है अपना इरादा तो 2014 में ही बता चुकी है, उसको फिर से दोहराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन विपक्ष के पास कोई वादा करने के लिए भी बड़ा मुद्दा नहीं है। congress पार्टी जो है उसके डीएनए में है एंटी हिंदुत्व। अभी कर्नाटक की विधानसभा में जब राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव हो रहे थे, congress का कैंडिडेट जीता तो वहाँ पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। अब देखिए दो मुद्दों पर, हिंदुत्व और राष्ट्रवाद, दोनों मुद्दों पर congress पार्टी मात खा रही है। लेकिन congress पार्टी को कोई अफसोस नहीं है। फॉरेंसिक जांच से ये साबित हो गया है कि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। पहले मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने कहा था कि अभी साबित नहीं हुआ है, फॉरेंसिक जांच कराएंगे, आवाज़ की जांच कराएंगे कि ऐसा नारा लगा या नहीं। अब सरकार की ही रिपोर्ट के मुताबिक फॉरेंसिक जांच से ये पता चला है कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा था। बात ये नहीं कि क्या नारा लगा, बात यह है कि मानसिकता क्या है। आखिर आपका उम्मीदवार अगर जीत गया तो उसमें पाकिस्तान जिंदाबाद ये नारा क्यों लगना चाहिए, हिंदुस्तान जिंदाबाद क्यों नहीं? क्या वो हिंदुस्तान का नागरिक नहीं है, पाकिस्तान का नागरिक है? पाकिस्तान की मदद से जीता है क्या? पाकिस्तान का उसमें कोई योगदान है क्या? ये सवाल हैं जो congress पार्टी से लोग पूछ रहे हैं कि भाई अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर आप फेल हुए, वंचित वर्ग के जीवन के उत्थान के मोर्चे पर आप फेल हुए, राष्ट्रवाद के मुद्दे पर आप फेल हुए, आपके शासन में आतंकवाद का बोलबाला था, शहर शहर जो है बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे थे, सीमा पर स्थिति आपसे संभल नहीं रही थी, विदेश नीति का, का हाल बुरा था और भ्रष्टाचार का तो कुछ कहना ही नहीं। भ्रष्टाचार अपने चरम पर, अगर पिछले 1947 से अब तक के कार्यकाल को विभिन्न सरकारों के देखें तो 2004 से 2014 का कार्यकाल जो है यूपीए सरकार का, वो सबसे भ्रष्ट कार्यकाल कहा जाएगा। सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार उसी समय था।
तो केवल जाति का नारा या सामाजिक न्याय का नारा दे देने से परिवर्तन नहीं होने वाला है। उस पर आपकी क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए, उस पर आपकी विश्वसनीयता होनी चाहिए, जो rahulgandhi की बिल्कुल नहीं है, congress पार्टी की ही नहीं रही है कभी। सामाजिक न्याय के मुद्दे पर जातीय आरक्षण का मुद्दा हो या फिर मंडल कमीशन का मामला हो, पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने का मामला हो, congress पार्टी की नीयत कभी साफ नहीं रही है और उसकी नीयत पर कभी लोगों को भरोसा नहीं रहा है। इसलिए पिछड़ा वर्ग जो है कभी congress के साथ गया नहीं। अब ये साधारण सी बात अगर rahulgandhi को समझ में नहीं आ रही है तो आप समझ सकते हैं congress का क्या हाल होने वाला है। rahulgandhi पिछले 20 सालों में एक नॉन सीरियस पॉलिटिशियन की तरह उभरे हैं। लोग बताते हैं कि जो ये इंडी अलायंस बना है, इसकी बैठकों में जब बातचीत हो रही होती है, गंभीर मसलों पर चर्चा हो रही होती है, तब वो अपने फ़ोन पर खेलने में, अब वो गेम्स खेलते हैं, कोई मैसेज का आदान प्रदान करते हैं, क्या करते हैं मालूम नहीं, लेकिन वो अपने फ़ोन पर लगे होते हैं। ऐसा नॉन सीरियस नेता आपको कहाँ मिलेगा? और मैंने अशोक चौहान का उदाहरण बताया, सबसे ताज़ा उदाहरण है, 40 दिन तक मिलने का समय मांगते रहे, नहीं मिला। और उसके बाद हिमाचल प्रदेश का उदाहरण सामने है, सरकार जाते जाते बची है, सरकार जो है वो कितने दिन बची रहेगी ये कहना मुश्किल है। लेकिन हिमाचल के विद्रोह के जरिए कांग्रेसियों ने गांधी परिवार को ये संदेश दिया है कि आपका रुक्का अब नहीं चलता, आपके कहने से वोट नहीं मिलता तो आपके कहने से हम कुछ करेंगे भी नहीं। ये बड़ा साफ-साफ संदेश जो है गांधी परिवार को दिया है। जाहिर है कि अगर congress पार्टी के अंदर से ऐसी आवाज़ें उठ रही हैं, ऐसे विद्रोह के स्वर उठ रहे हैं, तो जनता congress पार्टी को क्यों चुनेगी, congress पार्टी को वोट क्यों देगी? ये सवाल congress पार्टी के नेताओं को अपने आप से पूछना चाहिए। तो 2024 के लोकसभा चुनाव की बात करते हुए मैंने दावे की बात की, वादे की बात की, और इरादा तो पब्लिक ने, मतदाता ने पहले से ही जता दिया है। देश में चर्चा इस बात की नहीं हो रही है कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे या नहीं। देश में चर्चा ये हो रही है कि पिछली बार यानी 2019 में भारतीय जनता पार्टी को जो 303 सीटें मिली थी और एनडीए को, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को जो तीन सौ तिरपन यानी 353 सीट्स मिली थी, उससे कितनी ज़्यादा आएंगी। कम की भी कोई बात नहीं कर रहा है कि क्या इसमें कमी हो सकती है, इसकी भी चर्चा नहीं हो रही है, कितनी ज़्यादा आएंगी। प्रधानमंत्री ने घोषणा की है कि 370 प्लस बीजेपी और 400 प्लस एनडीए की सीटें आएंगी। अब चर्चा का केंद्र बिंदु वही बना हुआ है कि कितनी आएंगी। जो प्रधानमंत्री ने दावा किया है, क्या वो जनता का इरादा है? ये सबसे बड़ा सवाल है 2024 के लोकसभा चुनाव का। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।